सबसे पहले आपनों को D.G.Lakar खुलना है और D.G.Lakar खुलने के बाद यहाँ Subscribe button पर आप क्लिक करेंगे यहाँ आप Type करेंगे T.E.A और आगे भी Type कर सकने लिए इतना ही लिखने पर आगिया तो Teachers Eligibility Test Certified पर क्लिक करके यहाँ आप अपना Role Number लिखेंगे और year month select करके get document पर click करेंगे और यह देखिए कि आपका document add हो गया pending में है भी थोड़ा सा time लग गया और यह add हो चुका है और आप लोग नीचे आके यहाँ देखिए add हो चुका है आप इस पर click करके और certificate देख भी सकते हैं और download भी कर सकते हैं अब इस पर हम लोग click करेंगे और click करके हम लोग certificate को देख सकते हैं यह download button पर download भी कर सकते हैं click करके और इस तरह से हम लोग उसी तरह से अब हम लोग जो है सो search button पर click करके फिर से वज़सी तरह TEA लिखेंगे और teaches eligibility test mark sheet पर click करेंगे यहाँ month और year select करेंगे और roll number लिखे get document पर फिर से क्लिक करेंगे mark sheet डाउनलोड करने के लिए और यहाँ देखेंगे pending में यह तो अब add हो गया है teaches eligibility test mark sheet आ गया है इसको भी देख सकते हैं download भी कर सकते हैं download button पर click करके तो इस तरह से हम लोग teachers eligibility test certificate और mark sheet डाउनलोड कर सकते हैं